मालवा माटी के विश्व विख्यात संथ पंडित स्री कमल किसूर जी नागर की द्वारा राजगर जिले के ग्राम सुकली में कमल गोसाला परिसर के अंदर 21 नमंबर रविबार से 29 नमंबर सनिबार तक स्रीमद भागवत कथा की ज्यानगंगा बहाई गई पंडित कमल किसूर जी नागर के मुखारविन से कता सुनने के लिए राजगर जिला सहित आसपास के साजापूर, सिहोर, रायसेन, भोपाल, होसंगाबाद, विदीशा, देवास, गुना सुईपुरी, तहित अन्य जिलो के हजारोस रधालू, पहुचे और महा विशाल कारिक धर्म के दोरान लगातार ओम नमो भगवते वासुदेवाई का जाब किया गया, संत स्री पंडित कमल किसूर जी नागर के द्वारा, स्रीमद भागवत कथा के दोरान जीवन में जरूरी अनेग विशो को कथा प्रसंगों के माध्यम से रखा गया, उन्होंने सभी पिरकार के नसो से दूर रहने, गो माता की सेवा करने, राष्ट के पित्री पित्री समड़पित रहने, धरम का पालन करने, नित भगवान का नाम जबने, सहित अन्य सत्संग प्रवचन दिये, ग्राम सुकली में आयुजित महा आयुजन के दोरान, बोडा थाना प्रभारी राम नर इस राठोर के दोरा सुरक्षा विवस्ता की कमान संभाले गई, तो इधर आयुजन समीति के सदस्तों के दोरा, इस्थानिय सहित बहार से आने वाले अथीतियों के सत्कार की विवस्ता की गई, कारिक्रम के दोरान प्रति दिन महा प्रसादी का विद्रण किया जाता रहा, कथा के समापन दिवस सनिवार को अनेक विशेस कारिक्रम आयजित किये गए गो माता और गीता जी की विधिवत पूर्जा अरचना की गई समापन दिवस पस हजारों की संख्या में स्रधालू समलित रहे आदर्स न्यूज के लिए राजगर से पत्रकार रादेशाम राठोर की खास रिपोर्ट मत्य प्रदेश की खबरों से अपडेट रहने के लिए अभी आदर्स न्यूज को अपने मोबाइल पर सब्सकाइब करें और बिल नोटिफिकेशन ओन करें साथ ही अधिक जानकारी के लिए हमारी वेपसाइट पर विजिट करें